नमस्कार, मैं प्रिया बौद्ध, Prime News24 में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे पांच राज्यों में संपन्न हुए चुनाव की। यह चुनाव आने वाले लोकसभा पर तो प्रभाव डालेगा ही, साथ साथ राजनीति की नई दिशा भी तय करेगा। चलिए बात करते हैं भाजपा की। भाजपा मध्य प्रदेश में आज ही के दिन यानी 8 दिसंबर 2003 को सत्तासीन हुई थी, जब UmaBharti के नेतृत्व में भाजपा ने मध्य प्रदेश का चुनाव लड़ा और 10 साल से सत्ता पर काबिज Congress के दिग्गज माने जाने वाले मुख्यमंत्री दिग्विजय को हराकर 173 सीट पर कब्जा करते हुए सरकार बनाई। लेकिन अगस्त 2004 में उनके खिलाफ हुबली शहर में उन्नीस सौ चौरानवे में हुए सांप्रदायिक दंगे के एक मामले में गैर जमानती वारंट जारी होने के बाद UmaBharti ने अपना इस्तीफा राज्यपाल बलराम जाखड़ को दे दिया था। इसके बाद भोपाल में भाजपा विधायक दल की बैठक में UmaBharti सरकार में गृह मंत्री रहे गौर को विधायक दल का नया नेता चुन लिया गया। इस प्रकार BabuLalGaur ने एक कमजोर नेता के रूप में मध्य प्रदेश की कमान संभाली, लेकिन कमजोर मुख्यमंत्री के तौर पर BabuLalGaur एक साल अट्ठानवे दिन ही मध्य प्रदेश की सत्ता संभाल सके। वारंट का मामला ठंडा पड़ने के बाद उमा समर्थकों ने उन्हें फिर से मुख्यमंत्री बनाने के लिए लामबंदी शुरू कर दी। तब लालकृष्ण आडवाणी Bjp के अध्यक्ष थे। उसके बाद UmaBharti की वापसी तो नहीं हुई, लेकिन 29 नवंबर 2005 को ShivrajSinghChouhan ने पहली बार मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी। तब से उनकी अगुवाई में लड़ा गया 2008 और 2013 के विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी लगातार जीत दर्ज करती रही। लेकिन इस बार पश्चिमी मध्य प्रदेश में उपजे किसान आंदोलन हिंसा, पिछले साल मंदसौर में हुए किसान आंदोलन हिंसा के दौरान, जिसमें 6 जून 2017 को हुए आंदोलन में पुलिस की गोलीबारी में 6 लोग मारे गए थे। ई टेंडरिंग घोटाला, पेट्रोल डीजल के बढ़ते दाम, मध्य प्रदेश में हाल ही में हुई बलात्कार जैसी घटनाओं के मुद्दों ने शिवराज के लिए मुसीबत खड़ी कर दी, जिससे वे उभर नहीं पाए। कहीं ना कहीं पार्टी कार्यकर्ताओं को इस बात का पहले से आभास था कि इस बार उनके लिए सब कुछ सही नहीं है और 12 वर्षों की एंटी इनकम्बेंसी भाजपा पर भारी पड़ सकती है। इसीलिए भाजपा का एक तबका ShivrajSinghChouhan के नेतृत्व में विधानसभा चुनाव लड़ना नहीं चाहता था। लेकिन संघ परिवार और भाजपा के शीर्ष नेतृत्व से गठजोड़ के माहिर ShivrajSinghChouhan नेतृत्व परिवर्तन को तो टाल गए, परंतु मध्य प्रदेश में भाजपा की हार टालने में कारगर सिद्ध होते दिखाई नहीं दे रहे हैं। भाजपा की मध्य प्रदेश हार से आगामी लोकसभा चुनाव पर खास असर होगा। 29 लोकसभा सीटों वाले इस राज्य में भाजपा ने 2014 में 27 सीट पर जीत दर्ज की थी, जो इस बार मुश्किल होगा।
ShivrajSinghChouhan के हारने के बाद मध्य प्रदेश भाजपा में काफी कुछ परिवर्तन के कयास लगाए जा रहे हैं। पाँच राज्यों में हार के बाद AmitShah पर भी दबाव बढ़ेगा। अब देखना यह है कि 11 दिसंबर को ऊंट किस करवट बैठता है। Prime News24 के लिए प्रिया बौद्ध की खास रिपोर्ट।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक करें और शेयर करें। सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन को दबाकर हमारी ताज़ा तरीन खबरों से अपडेट रहें।